राधे राधे भक्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस channel the power of Om पर। आइए जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियां और कैसा रहेगा आपका दिन। तो यह जानने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेवे ताकि रोजाना राशिफल का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जय श्री राम। राशिफल 11 दिसंबर, अनुराधा नक्षत्र के साथ सर्वार्थ सिद्धि योग का शुभ संयोग, मेष और मीन राशि वालों को मिलेगा धन सम्मान। सोमवार 11 दिसंबर को दोपहर बाद से अगले दिन तक सर्वार्थ सिद्धि योग बना हुआ है। इस शुभ योग में मेष और मीन सहित कई राशियों के रुके कार्य पूर्ण होंगे और धन लाभ होगा। इन राशियों के लोगों को भगवान शिव के आशीर्वाद से हर कार्य में सफलता मिलेगी। आइए जानते हैं विस्तार से सोमवार का आर्थिक राशिफल। एक, मेष आर्थिक राशिफल, कारोबार में सफलता के योग। मेष राशि के लोगों को करियर और कारोबार के मामले में सावधान रहने की सलाह है। रुपये पैसे का आदान प्रदान किसी ने करें, आपका पैसा डूब सकता है। आपके लिए जरूरी है कि पैसों की बचत करके खर्च करें, वरना आपको आगे चलकर जरूरी कामों के लिए पैसा कम पड़ सकता है। आपके लिए कारोबार में सफलता के योग्य हैं। पार्टनर्स के साथ किसी प्रकार के विवाद से बचें। दो, वृष आर्थिक राशिफल, काम करने में मन नहीं लगेगा। वृष राशि के लोगों को आज काम धंधे के मामले में कुछ परेशानी और कठिनाइयां पेश आ सकती हैं और आपके जीवन में एक के बाद एक समस्याएं बढ़ सकती हैं। किसी अपने पर भरोसा करने से बचें और वह आपको धोखा दे सकता है। एक साथ कई प्रकार के काम हाथ में लेने से आपको उलझन होगी और काम करने में मन नहीं लगेगा। यदि आप समय के अनुसार चलें तो आपके कार्य पूर्ण होते रहेंगे। आपको रिस्क लेने से बचने की जरूरत है। तीन, मिथुन आर्थिक राशिफल, आराम करने की फुर्सत मिलेगी। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा और आज आपको कुछ देर अपने लिए आराम करने की फुर्सत मिलेगी। आज आपका मन जरूरी कार्य करने में लगेगा और आज आपको वस्त्र और आभूषणों की खरीद करने से लाभ होगा। आज आपको व्यक्तिगत जीवन पर सोच विचार करने की फुर्सत मिलेगी। आज आपको सलाह है, पैसों का निवेश कहीं भी करने से बचें, वरना आपको नुकसान हो सकता है। चार, कर्क आर्थिक राशिफल, दिन काफी व्यस्तता से भरा होगा। कर्क राशि के लोगों का दिन काफी व्यस्तता से भरा होगा और एक साथ कई सारे काम आपको करने पड़ सकते हैं। आपको कुछ जरूरी चीजों की व्यवस्था करनी पड़ सकती है और किसी मित्र या रिश्तेदार के लिए पैसों का इंतजाम करनी पड़ सकता है। आज किसी यात्रा पर जाने की व्यवस्था आपको करनी पड़ सकती है। अपने काम को बढ़ाने के लिए संपर्क बढ़ाने का प्रयास करेंगे। पांच, सिंह आर्थिक राशिफल, दिन दौड़ भाग वाला रहेगा। सिंह राशि के लोग आज लाभ में रहेंगे और आपको कुछ जरूरी काम करने पड़ सकते हैं। आज का दिन आपके लिए काफी दौड़ भाग वाला रहेगा और कुछ इच्छा पूर्ति होने से आपका मन प्रसन्न होगा। आप जब बोर हो जाते हैं तो मनोरंजन में खो जाते हैं।
आज भी आप अपनी थकान मिटाने और बोरियत दूर करने के लिए कुछ नया कर सकते हैं। छह, कन्या आर्थिक राशिफल। दिन आर्थिक मामलों में बेहतर होगा। कन्या राशि के लोगों के लिए आज का दिन आर्थिक मामलों में बेहतर होगा और आपको भाग्य का साथ मिलने के अलावा भौतिक मामलों में सफलता मिलेगी। आज आपको कोई पसंद का रचनात्मक कार्य करने को मिलेगा और इसमें भाग्य आपका साथ देगा। आज आपको विवादों से दूर रहने की जरूरत है। ऑफिस और परिवार के लोग आपसे खफा हो सकते हैं। सात, तुला आर्थिक राशिफल। आपका खर्च अधिक हो सकता है। तुला राशि के लोगों के लिए आज हर कार्य काफी सोच समझकर करने का दिन है। इन सभी कार्य में आपको अपने दिमाग का प्रयोग करना चाहिए। सहयोगियों से आपको लाभ होगा और आपका खर्च अधिक हो सकता है। आज आप किसी प्रकार की समस्या से खुद को घिरा हुआ पाएंगे। दोस्तों को उधार देने से पहले अपने बजट के बारे में सोच लें, वरना आपको निराशा हो सकती है। आठ, वृश्चिक आर्थिक राशिफल। पैसों की तंगी की वजह से आप परेशान रहेंगे। वृश्चिक राशि के लोगों को आज कुछ मामलों में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है और पैसों की तंगी की वजह से आप परेशान रहेंगे। धन संबंधी मामलों में कुछ समस्याएं आपके सामने आ सकती हैं, इसीलिए परिवार के लोगों से बात करते समय आपको संयम से काम लेने की सलाह है। आज आपको अपने जीवन में परेशानी और अस्थिरता का सामना करना पड़ सकता है। आपके जीवन में कुछ समस्याएं पैदा हो सकती हैं। नौ, धनु आर्थिक राशिफल। आर्थिक मामलों में दिन बेहतर होगा। धनु राशि के लोगों के लिए आज का दिन आर्थिक मामलों में पहले की तुलना में बेहतर होगा। कुछ लोग आपकी बातों से परेशान और खफा हो सकते हैं। ऑफिस के लोगों से आपको थोड़ी सी समस्या हो सकती है। इन दिनों आपको अपने गृहस्थ जीवन को संवारने में काफी मेहनत करनी पड़ रही है। आज आपको परिवार के लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए काफी खर्च भी करना पड़ सकता है और इसमें आपका नुकसान हो सकता है। दस, मकर आर्थिक राशिफल। काफी मेहनत करनी होगी। मकर राशि के लोगों के लिए आज का दिन सामान्य है। आज आपको सफलता पाने के लिए काफी फोकस करना होगा और काफी मेहनत करनी होगी। यदि आप नौकरी पेशा हैं तो आपको किसी अच्छे काम के लिए पुरस्कार भी मिल सकता है। घर का माहौल शांतिपूर्ण रहेगा और आपके कार्य सरलता से पूरे हो जाएंगे। आज शाम को परिवार के लोगों के साथ खुशियां मनाने जा सकते हैं।
ग्यारह, कुंभ आर्थिक राशिफल। आर्थिक लाभ का दिन है। कुंभ राशि के लोगों के लिए आर्थिक लाभ का दिन है और आपकी योजनाएं पूर्ण होने से आपको धन की प्राप्ति होगी। कारोबार में आपका मुनाफा बढ़ेगा और योग्य लोगों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। बेहतर होगा कि आज किसी भी प्रकार के विवाद से खुद को दूर रखें और अपने काम पर ध्यान दें। आपको सम्मान की प्राप्ति होगी।
बारह। मीन आर्थिक राशिफल, आपके धन सम्मान में वृद्धि होगी। मीन राशि के लोगों को आर्थिक लाभ होगा और कार्यक्षेत्र में आप अच्छा खासा यश बटोर सकते हैं। अपने कार्य में तत्पर होकर आप उन्नति की उच्च सीमा तक भी जा सकते हैं। समय का सहयोग अगर मिलता रहा और आपकी इच्छा शक्ति इसी तरह से कायम रही तो आपको हर कार्य में मनचाहा परिणाम हासिल होगा और आपके धन सम्मान में वृद्धि होगी। नोट: दोस्तों, ऐसे ही रोज दैनिक राशिफल जानने के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़े।